मुश्किल सवाल तुझे लाजवाब बनाएगी। पढ़ाई के मुश्किल सवाल तुझे लाजवाब बनाएगी। पढ़ाई वो सीढ़ी है, पढ़ाई वो सीढ़ी है जो हकीकत तेरे ख्वाब बनाएगी। फ़र्क होता है खुदा और फ़कीर में, फ़र्क होता है खुदा और फ़कीर में, फ़र्क होता है किस्मत और लकीर में, फ़र्क होता है किस्मत और लकीर में। जो चाहो और ना मिले तो, जो चाहो और ना मिले तो समझ लेना कि समझ लेना कि कुछ और अच्छा लिखा है तेरे तकदीर में। ज़िंदगी के बारे में इतना मत सोचो, जिन्होंने भी यह ज़िंदगी दी है वो भी तो तुम्हारे बारे में कुछ सोचा होगा। तो इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम english grammar के एक शानदार सा टॉपिक syntax, जिसका हिंदी होता है वाक्य विचार, वाक्य विन्यास, जिसे दूसरे मीनिंग में समझा जाता है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, तो इसके बारे में पढ़ना है। आप सोचते होंगे कि हमें syntax के बारे में क्यों पढ़ना है, इससे हमें क्या लाभ मिलेगा। तो हम आपके जानकारी के लिए इसका सिंपल आंसर बता देते हैं कि अगर आप अंग्रेजी के ग्रामर में syntax पढ़ लेते हैं तो आपको tenth, eleventh and twelfth exam में इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो 12th board exam होते हैं, इंटर के एग्जाम होते हैं, उसमें इसमें इससे बहुत सारे क्वेश्चन जो है ना पूछे जाते हैं। जैसे मैं आपको हम दे देंगे rice and curry dash food favourite food, तो इसका आंसर क्या होगा? इसमें आपको चार ऑप्शन दे दिया, is, are, am and where. तो आपको इसका पता रहेगा तभी आप इसमें आंसर भर सकते हैं कि इज होगा कि rice and curry is my favourite food. तो इस syntax का क्या मतलब होता है उसके बारे में चलिए चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर नाम से साफ पता चल रहा है कि यह सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट है। इसका क्या अर्थ होता है? जो syntax है वह हमें अंग्रेजी में यह बताता है कि आप वाक्यों के बीच सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब यूज करेंगे। आप सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब यूज करेंगे, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ कौन सा वर्ब यूज करेंगे। इस तरह से बहुत सारे नियम जो है यह syntax हमें बताता है, जिससे हम शुद्ध शुद्ध वाक्यों की रचना कर पाते हैं। तो syntax जो है वह व्याकरण होता है जिसमें हम क्रिया का शुद्ध शुद्ध प्रयोग करना सीखते हैं, उसे syntax कहते हैं। अर्थात वर्ब का शुद्ध शुद्ध प्रयोग करना जिसमें हम सीखते हैं, जिस शाखा में सीखते हैं, उसे ही syntax कहते हैं। तो इसके फर्स्ट रूल की बात करते हैं।
फर्स्ट रूल में है नाउन के अंत में जब एस या ई एस लगता है तब वह प्लुरल हो जाता है, परंतु जब वर्ब में एस या एस लगता है अंत में तब वह सिंगुलर हो जाता है। कहने का अर्थ है जब आप नाउन के अंत में एस या एस जोड़ दीजिएगा, जैसे काउ में अगर आप एस या एस जोड़ दीजिएगा तो वह काउज होकर प्लुरल बन जाता है। उसी प्रकार से अगर वर्ब में आप एस या एस जोड़िएगा तो वह सिंगुलर हो जाएगा। यहाँ पर उदाहरण से आप समझने का प्रयास करें। जैसे देखिए यहाँ पर नाउन कुछ दिए दे, तीन नाउन ले लिए हैं, काउ, बॉय एंड बॉक्स। तो इस तीनों के अंत में एस या ई एस जोड़ने पर हमें प्लुरल प्राप्त होता है। पहले यह सिंगुलर था तो काउ में एस जोड़ने पर यह काउज बन जाता है, बॉय में बॉयज एंड बॉक्स में बॉक्सेज। तो इसमें देख रहे हैं कि नाउन में अगर आप एस या ई एस जोड़ दीजिएगा तो वह जो है प्लुरल बन जाएगा, अगर आप वर्ब में एस या एस जोड़ दीजिएगा तो वह सिंगुलर बन जाएगा। इसे आपको याद रखना है। तो जैसे गो जो है वह प्लुरल है, इसमें एस या एस जोड़ने पर गोज बन जाता है जो सिंगुलर हो जाता है। डू का डज, it का इट्स। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक बात यहाँ पर देख सकते हैं कि वर्ब का मूल रूप हमेशा प्लुरल में होता है। जो आप go, go, do, eat, read, ये सब जो प्ले देखते हैं ये वर्ब के मूल रूप होते हैं जो प्लुरल में हमेशा होते हैं। एस या ई एस लगने के बाद वह सिंगुलर हो जाता है। ये फर्स्ट रूल था कि नाउन के, के बाद अगर आप एस या एस जोड़ देंगे तो वह प्लुरल हो जाएगा और वर्ब के बाद अगर आप एस या एस जोड़ देंगे तो वह सिंगुलर हो जाएगा। दूसरा रूल है, यह सभी रूल आसान ही है, आपको समझने का एक दो बार प्रयास करना है और प्रैक्टिस करना है। और इसको बनाने के लिए आप किसी भी ट्रांसलेशन या ग्रामर के बुक को ले सकते हैं, ग्रामर बुक को, जैसे के पी ठाकुर का ले सकते हैं, उसमें आपको अच्छे से इस सभी का बहुत सारे exercise बनाने को मिलेगा, जिस सभी को exercise बनेगा पढ़ने के पश्चात, पढ़ने के पश्चात। देखिए यहाँ पर दूसरा रूल है, अंग्रेजी में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है और प्लुरल सब्जेक्ट के साथ प्लुरल वर्ब का यूज किया जाता है। उदाहरण में राम रीड्स, तो राम जो यहाँ पर है यह सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट का क्या होता है, जिससे वह कर्ता होना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए जिससे एक का बोध हो। जैसे राम, राम तो एक ही व्यक्ति है तो यह सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाएगा। तो सिंगुलर वर्ब में जो है ना रीड्स होगा। क्यों होगा? क्योंकि जो है रीड होता है वह प्लुरल होता है। जब वर्ब में एस या एस जोड़ देते हैं, जैसे यहाँ पर एस जोड़ दिए हैं तो यह जो है प्लुरल हो, सिंगुलर हो गया है। तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है। दूसरा में राम एंड मोहन, यहाँ पर दो का बोध हो गया तो यह प्लुरल हो जाएगा। तो इसके पह-, इसके बाद जो है प्लुरल वर्ब का यूज किया जाएगा। तो रीड जो है वह प्लुरल वर्ब है, यहाँ रीड्स सिंगुलर वर्ब है। जैसे the boy runs, तो the boy जो है वह सिंगुलर है तो इसमें सिंगुलर सब्जेक्ट रन्स लगा। और जाके the boy जो है एक द बॉयज, ये जो है प्लुरल सब्जेक्ट है क्योंकि बहुत सारे लड़के का बोध हो रहा है, तो इसके बाद जो है प्लुरल वर्ब का अर्थात रन का यूज हुआ है, इसमें एस या एस नहीं लगा है। जो वर्ब का मूल रूप होता है वह प्लुरल होता है, हमेशा प्लुरल होता है। चलिए अगले रूल की बात करते हैं। उससे पहले दो पंक्ति आपके लिए हम बोलना चाहेंगे। सपने अपलोड तो तुरंत हो जाते हैं, जो सपने हैं वह अपलोड तो तुरंत हो जाते हैं, लेकिन उसे डाउनलोड करने में, उसे डाउनलोड करने में पूरी ज़िंदगी निकल जाते हैं। तो चलिए तीसरे रूल की बात करते हैं। तो जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट जिससे एक का बोध होगा वैसा कर, करता होना चाहिए जिससे एक का बोध होगा और वह एंड से जुड़ा हुआ होगा तो वर्ब प्लुरल होता है। जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो तो वर्ब प्लुरल होता है। दो सिंगुलर सब्जेक्ट जैसे Hindi and English are compulsory, Hindi और इंग्लिश यहाँ पर दो सिंगुलर सब्जेक्ट हैं और यह एंड से जुड़ा है। जब एंड से जुड़ा रहेगा तो उसके बाद जो है आपको वर्ब में प्लुरल लगाना है, अर्थात आर कंपलसरी, हिंदी और इंग्लिश जो है कंपलसरी हैं। यहाँ पर आपके मन में होगा कि वर्ब जो है प्लुरल और सिंगुलर क्या कैसे होते हैं और कौन-कौन होते हैं। तो उदाहरण के लिए यहाँ पर हम समझा देते हैं आपको, जैसे इज और आर, इज और आर में जो इज है वह सिंगुलर वर्ब है और जो आर है वह प्लुरल वर्ब है। ये सिंगुलर हो जाएगा इज और आर प्लुरल हो जाएगा। और इसके बाद जो है वाज वेयर, तो वाज हो जाएगा सिंगुलर और वेयर जो है वह हो जाएगा प्लुरल। इस तरह से हैज हो जाएगा सिंगुलर और हैव हो जाएगा प्लुरल, ये ध्यान में रखनी है। जैसे India and Pakistan were one nation, जो इंडिया और जो पाकिस्तान है वह एक ही राष्ट्र था, एक ही राष्ट्र था। तो यहाँ पर वेयर लगा क्योंकि ये जो दोनों सिंगुलर सब्जेक्ट है वह एंड से जुड़ा हुआ है। जब भी आपको ऐसे वाक्य दिखेगा कि जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो तो वर्ब हमेशा प्लुरल ही होगा, तो यहाँ पर वेयर हो गया। आपको उदाहरण में जो है ना क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, तो उसमें आपको उदाहरण चार दे दिया जाएगा कि इज लगेगा कि एम लगेगा कि आर लगेगा कि या वेयर लगेगा, हैज, हैज या हैव लगेगा। ये सब उदाहरण में आपको रहेगा। यहाँ पर तो हम आपको बताने के लिए सीधा इसका आंसर यहाँ पर टिक कर दिए हैं। और चौथे रूल की बात करते हैं। चौथा रूल है जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट, इसमें भी दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो और पहले के प्रति पहले जो है पहले सब्जेक्ट के जो है पहले आर्टिकल लगा हो और दूसरे के पहले आर्टिकल नहीं लगा हो तो वर्ब सिंगुलर होता है। मान लीजिए दो सिंगुलर सब्जेक्ट है, वह एंड से जुड़ा है और पहले सिंगुलर सब्जेक्ट के पहले जो है आर्टिकल लगा हुआ है और दूसरे के पहले कुछ भी नहीं लगा है, तो उसका उसमें जो है वर्ब हम सिंगुलर का यूज करते हैं। जैसे a black and white dog was standing off the gate, जो है यहाँ पर ए ब्लैक, ब्लैक कुत्ता है एक और एक वाइट कुत्ता है, तो पहले जो ब्लैक है सिंगुलर, इसके पहले ए लग गया है, ए यहाँ पर जो है वह आर्टिकल है, तो आर्टिकल पहले सिंगुलर सब्जेक्ट के पहले लग गया है और उसके बाद एंड है। दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा है और पहले के पहले, पहले सब्जेक्ट के पहले जो है आर्टिकल लगा हुआ है, तो उसमें जो है हम सिंगुलर सब्जेक्ट का यूज करेंगे, तो इसमें वाज लगेगा, was standing of the gate. दूसरा एग्जाम्पल है the principal and class teacher has come. यहाँ पर जो दा दिख रहा है आपको ये है आर्टिकल, और आर्टिकल पहले सब्जेक्ट के अंदर लगा है और एंड से जुड़ा है, तो उसमें वर्ब हमेशा सिंगुलर होगा, तो यहाँ पर हैज हो जा रहा है। और पांचवा है जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो और दोनों से एक ही वस्तु का बोध होगा तो वर्ब हमेशा सिंगुलर होगा। जैसे bread and butter is healthy breakfast, breakfast के लिए जो है बहुत ही अच्छा होता है ब्रेड और बटर हेल्दी होता है, तो इसमें आपको सिंगुलर सब्जेक्ट का यूज करना है, क्योंकि ब्रेड और बटर से एक ही चीज का बोध हो रहा है, ब्रेकफास्ट का, ब्रेकफास्ट का बोध हो रहा है, तो दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा है लेकिन दोनों का अर्थ एक ही प्रकट हो रहा है ब्रेकफास्ट, तो इसमें वर्ब सिंगुलर होगा। जैसे rice and curry is my favourite food, ये जो है ना राइस और करी क्या है, तो एक फेवरेट फूड है, इससे एक वही वस्तु का बोध हो रहा है, तो इसमें वर्ब सिंगुलर होगा। नेक्स्ट रूल है, रूल नंबर सिक्स है everybody, each of, every of, either of, neither of, much of के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है, ये आपको याद रखना है। ईच एवरी मतलब स-, प्रत्येक सभी, और ईच ऑफ मतलब प्रत्येक, और यहाँ पर हम लिख दिए हैं एवरी ऑफ मतलब हर एक, आइदर ऑफ मतलब या, नाइदर ऑफ मतलब कोई भी नहीं, और मच ऑफ मतलब बहुत के साथ हमेशा सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है। जब भी आपको वाक्य में each of, every of, either of, neither of and much of दिखेगा तो आपको सिंगुलर वर्ब का यूज आँख मूंद कर कर देना। जैसे उदाहरण में each boy and each girl is reading, प्रत्येक लड़का और प्रत्येक लड़की जो है वह पढ़ रहा है, तो यहाँ पर ईच आपको दिख गया तो इसमें आपको सीधा सिंगुलर वर्ब का यूज कर देना है इज। दूसरा एग्जाम्पल है neither of few student has come, इसमें आपको नाइदर दिख गया तो इसमें आपको हैज लगा देना उदाहरण के हिसाब से, इसमें सीधा आपको सिंगुलर वर्ब का यूज कर देना है। फिर either of your sister is mad, तो इसमें भी आपको आइदर ऑफ दिख गया तो सीधे आपको इसमें ऑप्शन के हिसाब से इसमें चूज कर देना है singular verb. Rule number seven है Many, both, several, a few, these, those, a number of, a large number of के साथ प्लुरल वर्ब का यूज किया जाता है। जब भी आपको वाक्यों में many, both, several, a few, these, those, a number of, a large number of of दिखेगा तो आपको प्लुरल वर्ब का उपयोग करना है। जैसे में a large number of student have not come today, जो कल है एक बहुत ही बड़े संख्या में स्टूडेंट नहीं आए थे। बहुत क्वेश्चन आर हार्ड, ये दोनों क्वेश्चन जो है हार्ड थे। तो यहाँ पर आपको बहुत दिख रहा है और एक large number of, a large number of दिख रहा है। इसमें आपको जो है हैव, आर, ये सभी प्लुरल वर्ब हैं, इसका यूज करना है। नेक्स्ट है a few books are missing, a few आ गया तो वर्ब हमेशा plural. Several girls are absent, several तो इसमें आर लग जाएगा प्लुरल वर्ब। नेक्स्ट रूल है, इसमें हम आपको सिर्फ आठ ही रूल बताएंगे और अगली वीडियो में हो सकता है कि दस बीस रूल और आपको बताएंगे। इस सभी रूल को आपको याद रखना है और प्रैक्टिस करना है, ये तो याद करना ही पड़ेगा आपको। फिर नेक्स्ट है द नंबर ऑफ के साथ, द नंबर ऑफ के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इससे निश्चित संख्या का बोध होता है। द नंबर ऑफ का मतलब होता है संख्या, जिससे निश्चित संख्या का बोध होगा वाक्य में, उसमें आपको सिंगुलर वर्ब का यूज कर देना है। जैसे the number of student is ninety, students यहाँ पर सोचिएगा बहुत सारे स्टूडेंट हैं यहाँ तो आर लगा देंगे, लेकिन आर नहीं लगेगा क्योंकि द नंबर ऑफ स्टूडेंट निश्चित संख्या का बोला है कि स्टूडेंट की संख्या जो है वह नब्बे है, तो नब्बे जो है यह निश्चित संख्या है, तो इसमें वर्ब जो है हमेशा सिंगुलर इज लगेगा। आपको स्टूडेंट पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं देना है। जैसे the number of teacher is teachers is ten, जो टीचर्स की संख्या है वह दस है, तो इसमें आप टीचर्स देखकर यहाँ पर आर लगा दीजिएगा, लेकिन जो गलत हो जाएगा। आपको देखना है द नंबर ऑफ टेन बता रहा है जो निश्चित संख्या है, तो इसमें वर्ब सिंगुलर लगेगा इज। नेक्स्ट रूल है rule number nine, many a, a many, इसका अर्थ होता है एक एक करके बहुत के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया जाता है। जब भी वाक्य में मेनी ए, ए मेनी लगा रहेगा, एक एक करके बहुत इसका अर्थ होता है, उसमें आपको सिंगुलर वर्ब का यूज करना है। जैसे many a terrorist was kill, बहुत सारे, एक एक करके बहुत सारे टेररिस्ट मारे गए। A many question has asked me, एक एक करके बहुत सारे प्रश्न मुझसे पूछे गए हैं। तो इसमें ए मेनी या मेनी ए वाक्यों में लगा है, तो इसमें हम सिंगुलर वर्ब का यूज कर रहे हैं। जैसे दोनों में वाज जो है वह सिंगुलर वर्ब है। और लास्ट रूल दसवां रूल है जो बहुत ही आसान है, एक नज़र दीजिएगा तो आप लोग समझ जाइएगा।
Everybody, somebody, nobody, anybody, everyone, someone, no one, anyone के साथ सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है। एवरीबडी मतलब होता है प्रत्येक और समबडी मतलब कोई। यहाँ पर हम लिख दिए हैं कि एवरीबडी मतलब हर कोई या प्रत्येक होता है, समबडी मतलब कोई, नोबडी मतलब कोई नहीं, एनीबडी मतलब कोई, एनी मतलब एनी, कोई बडी है, एनी कोई। फिर एवरीवन का भी मतलब वही होता है प्रत्येक या हर कोई। फिर समवन का थोड़ा मीनिंग अलग हो जाता है, यहाँ पर हम आपके लिए लिख दिए हैं ताकि आपको कोई भी कष्ट ना हो। नो वन मतलब होता है किसी को भी, समवन मतलब भी कोई भी, और नो वन मतलब किसी को भी नहीं, और एनी वन मतलब किसी को। तो ये सभी वाक्यों के अंदर आपको ये दिखेगा तो आपको कौन सा वर्ब लगाना है, तो सिंगुलर वर्ब का यूज करना है। जैसे एवरी वन इज रेडी, सभी लोग, हर कोई तैयार है। Someone is, someone in is calling you, nobody was there. यहाँ पर समवन और नोबडी दिख रहा है, जिस कारण से यहाँ पर आप singular verb is and singular verb has का इस्तेमाल किए हैं। तो इस तरह से आपको syntax का यूज करना है। इसके बाद आपको ग्रामर का वीडियो मिलता ही रहेगा, आर्टिकल भी हम आपको बताएंगे। ये सभी जो है ना बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड ही है। जो बोर्ड एग्जाम में जिस टॉपिक से ग्रामर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वही सब हम बात आपको बताने वाले हैं। एक्स्ट्रा में बोलिएगा तो वो भी बताएंगे ताकि आपका इंग्लिश स्ट्रांग होगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।